नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यहां पे देख सकते हैं एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं। शिक्षकों के पचास प्रतिशत पद पर होगी सीधी नियुक्ति, बाकी पदोन्नति से भरे जाएंगे। सातवाँ चरण शिक्षक नियमावली को शिक्षा मंत्री ने दी हरी झंडी, प्रक्रिया अंतिम चरण में। जी हाँ, जो सातवें चरण का नियमावली बनने वाला है या आगे जो भी शिक्षकों से रिलेटेड नियमावली बनने वाला है, माननीय शिक्षा मंत्री जी की तरफ से हरी झंडी दे दिया गया है। लेकिन आज मीटिंग था, कैबिनेट मीटिंग था, लेकिन उसमें नियमावली पास नहीं हुआ है। वो आपको भी पता है, वो हमें भी पता है। तो शायद आज से दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद फिर एक कैबिनेट मीटिंग होगी, शायद एक बीस या इक्कीस तक को कोई डेट अनाउंस होगा उस दिन में, क्योंकि शायद बारह या चौदह दिन में एक बार मीटिंग होता है, तो उसमें आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि वो फरवरी का शायद लास्ट मीटिंग होगा, तो उसमें आपको देखने को मिल सकता है। एक अनुमान के तहत हम बोल रहे हैं, बाकी सरकार के मन में क्या है, मंशा क्या है, वो हम नहीं जानते और आप भी नहीं जानते। तो ये जान लीजिए, अगर माननीय शिक्षा मंत्री जी की तरफ से स्टेटमेंट है कि इसी महीने जारी होगा, तो शायद फरवरी के लास्ट वीक में जारी हो सकता है, ये हम कह सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी अगर झटका लगे, जैसे आज नियमावली जारी नहीं हुआ उसका एक झटका, और उसके बाद ये बोला जा रहा है कि शिक्षकों के पचास प्रतिशत ही पद पर सीधे हो गए। अगर मान लिया जाए पे कहीं पे अगर कहा जा रहा है कि अस्सी हज़ार सीट है और अस्सी हज़ार में चालीस हज़ार पे ही नियुक्ति हो और चालीस हज़ार पे सीधे प्रोन्नति प्रमोशन कर दिया जाए, तो फिर उन अभ्यर्थियों को क्या होगा जिनका मेरिट साठ, सत्तर, बासठ, पैंसठ के आसपास बन रहा है। अगर पचास परसेंट प्रमोशन से भरे जाएंगे, यदि प्रोन्नति किया जाता है, तो समझ लीजिए कि सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर वाले का भी खतरा हो सकता है, क्योंकि छठा चरण में सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर वाले, खास करके जनरल ओ बी सी के लिए हम बोल रहे हैं, बाकी जो अदर कैटेगरी के हैं उनको तो टेंशन नहीं है, क्योंकि ये ज़्यादा अगर मार्क कोई कैंडिडेट खा रहा है तो जनरल और ओ बी सी खास करके ये कैंडिडेट मार्क खा रहा है, वो भी मेल कैंडिडेट। फीमेल को सोचना नहीं है, मेल को ये डर है, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर वाले का भी डर है अगर इस तरह का सीटें अपनाया जाता है तो। खैर आगे देखते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। पूरा एनालिसिस हम आपको हर एक वीडियो में करके बताएंगे। ये देख सकते हैं आज की न्यूज़ में छापा गया है। हर एक अपडेट हम आपको देंगे, क्योंकि हम सातवें चरण से रिलेटेड भी खबर लेके आते रहते हैं। तो और भी तेज़ अपडेट पाना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सएप ग्रुप दिया हुआ है, Telegram Group दिया हुआ है, सारे ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको वीडियो से पहले भी अपडेट वहाँ मिलता रहेगा। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। शिक्षकों से जुड़ी सभी नियुक्तियों के लिए एक ही नियमावली दो पॉइंट पच्चीस लाख से अधिक रिक्त पदों पर बहाली की जानी है।
सत्ताईस हजार से अधिक प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति की जाएगी। नौ हज़ार तीन सौ साठ स्कूलों में उर्दू शिक्षकों की नियुक्ति की जानी है। नौ हज़ार से अधिक लाइब्रेरियन की नियुक्ति का प्रस्ताव है। ऑनलाइन आवेदन की लेने की व्यवस्था भी किया गया है। शिक्षकों के अर्जित अवकाश अवकाशों की संख्या एक सौ बीस से बढ़ाकर दो सौ चालीस करने का प्रस्ताव किया जा रहा है। अर्जित अवकाश को रिटायरमेंट के बाद भुगतान करने का प्रस्ताव है। वित्तीय अनुमति दस और बीस साल में देने की तैयारी है। प्रदेश में पहली बार प्लस टू विद्यालयों में कृषि विषय के शिक्षक शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। तो इसका भी अपडेट हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। बिहार के सभी तरह के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए एक ही प्रकार की नियमावली बनाई गई है। अब बिहार में किसी तरह की कोई भी बहाली होगी किसी भी विभाग में, बिहार से शिक्षा से रिलेटेड, जैसे मान लिया लाइब्रेरियन का हो गया, उर्दू का हो गया, तो सबके लिए एक ही नियमावली होगा। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया से जुड़ी नियमावली के विभागीय प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी है। प्रस्तावित नियमावली की खास बात यह होगी कि रिक्त रिक्त पदों में पचास फीसदी पद पदोन्नति से भरे जाएंगे। साथ ही प्रस्तावित नियमावली में अर्जित अवकाश दो गुना कर दिए जाएंगे। <coughs> यानी कि एक तरफ खुशी भी है पुराने टीचरों के लिए और प्रमोशन का भी उम्मीद दिख रहा है। <coughs> तो जो टीचर के पास अच्छी एबिलिटी है वो प्रमोशन कर सकते हैं। शिक्षा मंत्री के अनुमति के बाद औपचारिक मंजूरी के लिए यह प्रस्ताव सामान्य प्रशासन यानी कि वित्त और विधि विभाग को भेज दिया गया है। यानी कि माननीय शिक्षा मंत्री जी की तरफ से हरी झंडी मिल गया है। अब ये सामान्य प्रशासन और वित्त विभाग की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद फिर कैबिनेट में जाएगा और कैबिनेट में पास होने के बाद फिर आपके पास जारी कर दिया जाएगा। उम्मीद जताई जा रही है कि होली से पहले कैबिनेट हर हाल में शिक्षक नियमावली हरी झंडी दे देगी। अब देखिए बात होली तक चला गया है क्योंकि होली आठ मार्च को है। यहाँ उम्मीद लगाया जा रहा था कि फरवरी के लास्ट वीक में शायद जारी हो सकता है। जानकारी के मुताबिक नियमावली में नियुक्तियां और प्रमोशन के अलावा सेवा शर्तों पर विशेष रूप से फोकस दिया गया है। जी हाँ, जो नया नियमावली बन रही है उसमें नियुक्तियां, प्रमोशन और सेवा शर्त विशेष रूप का प्रावधान है।
प्रमोशन के संदर्भ में शिक्षा विभाग ने निर्णय लिया है कि पचास प्रतिशत पद प्रमोशन से भरे जाएंगे। उदाहरण के लिए माध्यमिक शिक्षकों को उच्चतर माध्यमिक शिक्षकों के रूप में पदोन्नति दी जाएगी। इसी तरह प्रारंभिक स्कूलों में कक्षा एक से पाँच तक वरिष्ठ शिक्षकों का मध्य विद्यालयों के शिक्षक के रूप में पदोन्नति दी जाएगी। माने कि जो टीचर अभी वन टू फाइव में है और वो ऊपर का योग्यता रखे हुए हैं, ग्रेजुएशन पास हैं, Ctet six to eight pass हैं, तो वो मध्य में भी जा सकते हैं, यानी कि सिक्स टू एट में भी जा सकते हैं। उनका प्रमोशन वहाँ पे मिल जाएगा। प्रमोशन होने से पेमेंट भी आपका बढ़ जाएगा। तो उन शिक्षकों के लिए एक खुशखबरी यहाँ पे अच्छी है इस नियमावली के तहत। इन सभी रिक्त पदों पर सातवें चरण में नियुक्ति निकाली जाएगी। अब देख लीजिए, शिक्षकों के अर्जित अवकाश की संख्या एक सौ बीस से बढ़ाकर दो सौ चालीस करने का भी प्रस्ताव है। इसी तरह शिक्षकों को प्रोत्साहित करने के लिए प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में वित्तीय उन्नयन का प्रावधान किया है। वित्तीय उन्नयन की समयावधि दस और बीस वर्ष रखी गई है। प्रस्तावित नियमावली में शिक्षकों के अर्जित अवकाश की संख्या एक सौ बीस से बढ़ाकर दो सौ चालीस कर दी गई है। रिटायरमेंट के बाद अब इसका भुगतान भी किया जाएगा, यानी कि जैसे ही रिटायरमेंट हो जाएगा इसका भुगतान भी कर दिया जाएगा। शिक्षक नियुक्ति के लिए मेधा अंक की गणना शिक्षा विभाग और नियुक्ति करने वाली एजेंसी मिलकर तय करेंगे। इसे बाद के लिए छोड़ दिया गया है। दरअसल सातवें चरण शिक्षकों के चयन की अनुशंसा करने के लिए अभी स्पष्ट निर्णय नहीं लिया गया है। इसके लिए विभाग आयोग गठित कर सकता है। साथ ही वह यह नियुक्तियां बिहार लोक सेवा आयोग, राज्य कर्मचारी चयन आयोग और अन्य एजेंसियां से कराई जा सकती है। अब यहाँ देख सकते हैं कि नियुक्ति प्रक्रिया से पंचायती राज संस्था को पूरी तरह अलग कर दिया गया है। केंद्रीकृत सिस्टम के तहत ऑनलाइन आवेदन के लेने की व्यवस्था की जा रही है। आवेदकों को केवल <coughs> एक आवेदन देना होगा। उनकी उम्मीदवारी उनके दिए गए विकल्पों के अनुसार सभी जगह होगी। प्रस्तावित नियमावली में एक ही जिला स्तरीय संवर्ग होगा। नए नियमावली में सेवा निरंतरता तथा वेतन संरक्षण का स्पष्ट प्रावधान किया जा रहा है। अब जिला स्तरीय नियोजन इकाई का अध्यक्ष राजपत्रित पदाधिकारी को समिति का अध्यक्ष बनाने पर विचार चल रहा है। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस न्यूज़ से जो पुराने टीचर हैं उनको खुशी मिली होगी, लेकिन जो सातवें चरण के शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको थोड़ा सा दुख हुआ होगा कि हमारे सीटें अब पुराने टीचर को देने जा रहे हैं। तो ऐसे ही अपडेट और पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।